अस्सलाम अलेकुम मैं महापारत तवस्थुम आज मैं बात करती हूं डाजिस्टिव सिस्टम के बारे में आपके दिमाग में यह सवाल हमेशा आता होगा कि आप जो भी फूड लेते हैं वो आपकी बॉड़ी में कैसे डाजिस्ट होता है कैसे वो आपके बुलट के साथ मिल और कैसे अंडाजिस्टिट फूड आपकी बॉड़ी से बाहर निकल जाते हैं तो आज मैं डाजिस्टिव सिस्टम का डीटेल बताती हूं जिसमें मैं यह बताऊंगी कि कैसे फूड डाजिस्ट हो रहा है कैसे एफजॉर्ब हो रहा है और साथ से साथ कैसे वो आपकी प्रवाइड करते हैं साथ ही साथ में एकसास्थरी ओर बो हम से मिलकर बने होते हैं लग-बग 20 फीट जो कि mouth से एनस तक फैला होता है जिसमें बहुत सारे organs होते हैं जो अलग-अलग function परफॉर्म करते हैं जैसे यह होता है कि आपकी body तब तक healthy नहीं रहते जब तक कि आपका digestive tract healthy नहीं होता है क्योंकि एक old कहावत है कि you are what you eat यानि कि आप जो खाते हैं वही आप है इसका मतलब यह हुआ कि अगर आप अच्छा food लेते हैं अच्छा खाना काते हैं तो आपकी body बहुत healthy रहेगी और उसमें बिमारिया कम से कम होंगी लेकिन अगर आप unhealthy food लेते हैं और अगर बिना time से खाना खाते हैं तो इसका मतलब कि आपकी body में बहुत सारी बिमारिया जन्म ले सकती हैं तो आइए देखते हैं इसमें सबसे पहले elementary canal के बारे में जिसको gastrointestinal tract भी कहा जाता है अगर gastrointestinal tract की बात करें तो हम जब भी कोई food लेते हैं या फिर कोई liquid लेते हैं तो उसका breakdown होता है यानि कि उसका digestion होता है और फिर उसका absorption होता है यह होता है हमारे elementary canal में यानि कि gastrointestinal tract में इसमें बहुत सारे organs जो होते हैं बहुत important role provide करते हैं जैसे कि pancreas है और liver है तो आईए मैं बताती हूँ आपको कि gastrointestinal tract में कौन-कौन से आरगन पाय जाते हैं मैंने आपको बताया कि gastrointestinal tract जो होते हैं माउट से एनस तक फैले होते हैं जिसमें सबसे पहले आपका माउट आता है माउट के बाद एक pharynx आता है और pharynx के बाद isophagus इसो-phagus के बाद is stomach, stomach के बाद small intestine, small intestine के तीन पार्ट होते हैं जैसे कि duodenum होता है, jejunum होता है, ileum होता है और बाद में उसके बाद large intestine होता है जिसमें colon, rectum और inus के पार्ट समिलित होते हैं तो मैं अब बताऊंगे आपको gastrointestinal tract के layer के बारे में चुकि gastrointestinal tract जो होते हैं, उनमें चार layers पाया जाते हैं, जिनको tunics कहा जाता है और हर layer में अलग-अलग tissues पाया जाती हैं, जिनके अलग-अलग function होते हैं तो gastrointestinal tract में चार तरह के layer पाया जाते हैं, जिसमें mucosa, sub-mucosa, muscularis और serosa जैसे layer होते हैं इसमें सबसे पहले में mucosa के बारे में आपको बताती हूँ, mucosa एक absorptive or secretary layer है जो कि simple epithelium cells का बना होता है, जिसमें thin connective tissues पाये जाते हैं इसके अलावा इसमें goblet cells पाये जाते हैं, जो कि mucosa का, mucos का secretion करते हैं इसके बाद हम बात करते हैं, sub-mucosa के बारे में अगर sub-mucosa की बात की जाये तो ये बहुत ही thick और highly vascular, यानि कि इसमें blood supply जादा होता है और ये mucosa की जैसे ही होते हैं, ये उन सारे elements को absorb करते हैं, जो कि mucosa से निकल के इनमें आते हैं इसके अलावा, sub-mucosa जो होते हैं, इनमें बहुत सारे glands और neuroplexus होते हैं इसके बाद मैं बात करती हूँ muscularis के बारे में, अगर muscularis की बात की जाये तो muscularis बहुत सारे segmental contraction और peristaltic moment के लिए responsible होता है muscularis जो होते हैं, वो दो layer के बने होते हैं, एक inner circular smooth muscles का layer होता है और एक outer longitudinal smooth muscles का layer पाया जाता है, muscularis का main काम यह है कि इसमें ऐसे engines पाया जाते हैं, जो किसी भी food को चूड यानि कि powder बनाने का काम करते हैं अब हम बात करते हैं, सिरोसा के बारे में, अगर सिरोसा की बात की जाये तो सिरोसा एक last layer है जो कि protective layer की तरह act करता है, यह बहुत सारे muscular connected tissues का बना होता है और इसमें simple squamous epithelium भी पाये जाते हैं, यह एक serious fluid बनाता है जो कि food को lubricate करने का काम करता है, अब मैं बात करती हूँ, accessory organs के बारे में accessory organs की बात करें, तो इसमें सबसे पहले salivory glands होता है, आपने सुना होगा जिसमें तीन तरह के glands होते हैं, एक parotid glands होता है, दूसरा sub mandibular glands होते हैं और तीसरा sublingual gland पाये जाते हैं, उसके बाद tongue यानि के जुबान होता है, उसके बाद teeth, उसके बाद pharynx, उसके बाद isophagus, stomach, small intestine, large intestine, liver, gallblader, pancreas और vermiform appendix वगएरा पाये जाते हैं, तो आईए मैं बात करती हूँ, अब digestion के बारे में कि digestion कैसे होता है, अगर digestion की बात की जाया तो digestion जब food mouth में जाता है, उससे पहले ही food का digestion शुरू हो जाता है, जैसे आप कोई भी food देखते हैं, तो आपके मन में ये लाला चाता है कि काश्व फूड या वो भोजन में खा लेता, जब भी आपको कोई अच्छी smell लाती है, आप उसकी तरफ attract होते हैं और उसको खाने की कोशिश करते हैं, तभी आपके मुँ में saliva बनना शुरू हो जाता है, अब जब saliva बन जाता है और food आपके मुँ में चला जाता है, उस वक्त आपका digestive process शुरू हो जाता है, फूड जो होते हैं, वो fuel का बहुत ही important source है, यानि body को भी तो fuel की ज़रूरत है, तो यह fuel जो होता है, वो body को food से ही मिलता है, तो food में जो भी nutrients होते हैं, वो body cells को energy provide करने का काम करते हैं, इसके बाद यह होता है कि food जो होते हैं, वो छोटे छोटे pieces में तोड़ दिये जाते हैं, और ये छोटे pieces जो होते हैं, वो body द्वार absorb कर लिए जाते हैं, मनुष्य में जो protein होते हैं, उनके breakdown होता है, breakdown होने के बाद वो amino acid में convert हो जाते हैं, इस टार्ट जो होते हैं, वो टूट के sugar बनाते हैं और fats जो होते हैं, वो टूट के fatty acids और glycerol का formation करते हैं, digestion के दोरान दो तरह की process एक ही समय में होती हैं, जैसे कि digestion दो तरह का हो सकता है, एक mechanical digestion और दूसरा chemical digestion, mechanical digestion का मतलब यह होता है, जो large food के pieces होते हैं, उनको small pieces में तोड़ दिया जाता है, और यह तोड़ने का काम जो होता है, वो हमारे कुछ आरगन जैसे की teeth से होता है, या फिर हमारे mouth में हो जाता है, या फिर कभी-कभी stomach में होता हैं, इस होता है, और stomach तक यह digestion होता रहता है, अगर हम chemical digestion की बात करें, तो बहुत सारे enzymes जो होते हैं, वो macromolecules को small molecules में तोड़ देते हैं, जिसका आथानी से absorption हो सकें, तो chemical digestion जो होता है, वो saliva से शुरू होता है, और intestine तक होता रहता है, तो digestive system जो होते हैं, चुकि मैंने आपको बताया की elementary canal के बने होते हैं, जिसको digestive tract भी कहा जाता है, और दूसरे abdominal organs जो की digestion में बहुत ही important role play करते हैं, जैसे की liver और pancreas वगेरें, तो elementary canal बहुत ही लंबा tube है, जो की mouth से एनस तक फैला हुआ है, और elementary canols में isophagus, stomach और intestine आते हैं, जहां पर अलग-अलग तरह के enzymes प्रेजेंट होते हैं, वो macro molecules को micro molecules में convert करने में help करते हैं, अगर हम इनकी elementary canal की लंबाई की बात करें, तो लग-बग 30 feet लंबे होते हैं, और इन में बहुत सारे smooth muscles पाय जाते हैं, और ये smooth muscles जो होते हैं, वो food को पीछे की तरफ, यानि की अंदर की तरफ, ढखेलने का काम करते हैं, इसके nutrients जो होते हैं, जो कि जो भी absorption होता है, nutrients जो भी food से मिलते हैं, जैसे कि protein, fats, carbohydrates, vitamins और minerals जो होते हैं, वो small intestine की wall से absorb कर लिए जाते हैं, और वहां से वो blood stream में और lymph में जाके मिल जाते हैं, तो इस तरह से nutrition जो होते हैं, वो जो भी nutrients होता है, वो आपकी पूरी की पूरी body में फैल जाता है, large intestine में भी थोड़ा बहुत absorption होता है, जैसे कि water का absorption होता है, इसके अलावा कुछ minerals का absorption होता है, और जो undigested food particles होते हैं, जिसको faces कहा जाता है, वो NS के रास्ते body से बाहर निकल जाते हैं, तो overall कहले का मतलब की दो तरह का digestion होता है, जिसमें एक mechanical digestion होता है, और दूसरा chemical digestion होता है, इसके बाद हम बात करते हैं, मैस्टिकेशन के बारे में, अगर मैस्टिकेशन की बात की जाए, तो इसका मतलब होता है, चबाना, किसी चीज को चबाना, तो digestion कि मैंने बताया कि माउथ में ही शुरू हो जाते हैं, तो यह माउथ में digestion कैसे शुरू होता है, तो सबस रखे रिफ्लेक्स-TRIGGERS क्रियेट होने से सैलाइवा अपने आप माउथ में निकलने लगता है और यह फूट में मिलने लगता है जब कि तीफ जो होते हैं वह फूट को मोईस्ट बना देते हैं जब की ती चुट जो होते हैं वह फूट को चबाने का काम करते हैं जिससे कि य बढ़ा जा सके स्टार्च को तोड़कर सिंपल शूगर्स में कर देते हैं जिसे की फूर्ट जो होते हैं वह आसाने से दैसेस्ट हो जाते हैं इसके आलावा असे लैवरी एंट में बहुत सारे नर्वस स्टिमुलेशन देखे गए हैं जिसमें mouth में होने वाले receptors में stimulation होता है उसके लाव ब्रेन में जो sensory impulses होते हैं और साथ ही साथ salivary glands में parasympathetic impulses होते हैं जो कि इनके mastication में बहुत ही helpful होते हैं अगर हम food को solid कर ले रहे हैं घोट ले रहे हैं तब इसके बाद टंक के जो muscles होते हैं वो food को बहुत अच्छे से mix up करने का काम करते हैं और अब यह food जो होते हैं वो हमारे mouth से pharynx में चले जाते हैं और अगर pharynx की बात करें तो pharynx एक ऐसा organ है जो की digestion में भी helpful है और साथ ही साथ respiration में भी helpful हैं इस pharynx की जो size होती है वो five inch लंबी होती हैं और इसके corner पर एक इस्कीन का flap पाये जाता है जिसको e-p glottis का जाता है जब भी हम खाना खाते हैं तो यह e-p glottis जो होता है वो respiratory tract को cover कर लेता है जिससे की हमारा food respiratory tract में न जाए अगर हम खाना खाते वक्त बात करते हैं तो यह food जो होता है वो हमारे respiratory tract में चला जाता है जिससे हमें बहुत सारी problems create हो जाती है तो फिर हम बात करते हैं कि food जो है वो pharynx में आ गया अब pharynx से ये निगल लिया जाता है और निगल के ये isophagus में चला जाता है अब हम बात करते हैं इसो फैगस के बारे में अगर इसो फैगस की बात की जाए तो ये एक गुलेट है जो की एक muscular tubes होते हैं जो की ingested food को mouth से लेके इस्टमक में भेजने का काम करते हैं food जो की इसो फैगस में जाते हैं उसमें बहुत सारे पेरिस्टाल्टिक मोमेंट होते हैं इस पेरिस्टाल्टिक मोमेंट से फूड हमारे इसो फैगस से इस तमक में चले जाते हैं अगर इस तमक किस्टोलाजी पर एक नजर डाली जाए तो इस तमक में बहुत सारे mucos membrane पा यह स्प्रवायक गर इसोफगा और इसमाल इंटस् unanim के पहले पर्त पर्षन पर्सिंट होते हैं इस तब के ठीक नीचे पैंक्रियास पाई जाता है इस्टमक में बहुत सारे म्यूकस मेंब्रेन की लाइनिंग पाई जाती है साथ इसाथ इनमें कुछ ऐसे ग्लैंड्स होते हैं जो गैस्टिक जूस का सिक्रेशन करते हैं जब भी फूट इसोफेगर से स्टमक में जाता है यह मिल इंटस्टाइन के पहले पर्डियानिक की दिडियोडिनम में चला जाता है इस स्टमक को चर सेक्षिन में डिवाइट है और इसमें से अलगा सेस्टित संद्टा इसां तो इसमेज थी अब लोग सिध साथ हुआई हो स्थियूर्ट से रिलेर हो इसमें पोर्शन एग स्टमक होता है जो कि स्टमक को खोलने और बंद करने का काम करते हैं जब भी आप फूट लेते हैं इसोफाइगर से फूट अगर इस चमक में चला जाता है तो वह वापस अपके माउथ में नहीं आता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें कुछ मसल वाल पाये जाते हैं जो फूट को वापस आने नहीं देता है तो अगर इसमें मसल वाल की बात करें तो इसमें एक कार्डियर या इसोफाइगल इसफिंक्शर होते हैं जो उपर की तरफ होते हैं और एक पाइलोरिक इसफिंक्श होते हैं इनका पीएच एक से तीन तक हो सकता है गेस्टिक एसिड जो होते हैं वो कभी-कभी इस्टमक की वाल पर या फिर इस्टमक की म्यूकस लेयर में कुछ डैमिश कॉज कर देते हैं जिससे की पैप्टिक अलसर हो जाता है और इस्टमक की अंदर साइड पर बहुत सारे सक्राइब स्कीन की फोल्डिंग देखिक गई है जिसको गेस्टिक रूगे कहा जाता है यह की गेस्टिक दो होते हैं वह अगर बहुत जादा खाना काते हैं तो इस्टमक की सर्फेस एरिया को बढ़ा देने का काम करते हैं अब हम बात करते हैं गेस्टिट गाएज 9 cyn जस बहुत सारे डिफ्रेंट कैमिकल्स देखे गए हैं जिसमें पेरियेटल सेल्स जो होते हैं वह हाइड्रो क्लोरी केसिड यानिक के सील का सिक्रेशन करते हैं और चीफ सेल्स जो होते हैं वह पैपसीनोजेन का सिक्रेशन करते हैं गोबलेट सेल्स जो होते हैं म्यूकस का सिक्रे करती हूं वेसल्स और नर्व आर्टरीज के बारे में अगर वेसल्स और नर्व आर्टरीज की बात की जाए तो आर्टरीज जो होते हैं वो इस चमक में बहुत सारी सप्लाई देती है जिसमें लेफ्ट गैस्टिक आर्टरीज होती है राइट गैस्टिक आर्टरीज होती है इ के लावा इसमें short gastric branches linear की भी देखी गई हैं तो कहने का मतलब कि इन में arteries और इन में vessels जो होते हैं vessels में arteries और veins जो होते हैं वो stomach में पाए जाते हैं यह supply जो होता है वो muscular coat में जाता है या फिर सब mucos coat में जाता है या फिर mucos membrane तक जाता है अब मैं बात करती हूँ capillaries के बारे में capillaries में arteries जो होती है वो तूट जाती है और तूट के बहुत सारे gastric tubes बनाती है या फिर fine capillaries की plexus बनाती है जो की ट्यूब्यूस के बीच में उपर की तरफ जाता है और आपस में ही उलच जाता है और इसमें जो larger capillaries की plexus जो होती है उनकी endings भी दिखाई देती है इसके अलावा इनमे hexagonal meshes जो होते हैं ducts के चारों तरफ दिखाई देते हैं अब मैं बात करती हूँ वेंस के वेंस जो होते हैं वो इसमें बहुत सारे वेंस जो की ट्यूब्यूस के उपर की तरफ बीच में नीचे की तरफ देखे गए हैं जैसे की यह यह तो linear होते हैं यह और और superior mesentric veins वगेरा इसमें पाजाते हैं या फिर इनमें portal vein जो की direct इनमें जाते हैं वें और capillaries में फर्क यह वें जो होते हैं वो blood को collect करने का काम करते हैं और जो arteries होती हैं वो blood को supply करने का यानि की organ को blood देने का काम करती हैं वें में हमेशा deoxygenated blood होते हैं जबकि arteries में हमेशा oxygenated blood होती हैं इसके अलावा हम बात करते हैं lymphatics की lymphatics भी बहुत तरह के होते हैं जो superficial nature के देखे गए हैं नर्व की बात करें तो इनमें नर्व की terminal branches जो की यूरित्रा के यूरित्रा के left और right branches बनाते हैं इसके अलावा इसमें यह देखा किया कि नर्व जो होते वह उपर की side भी फैले हुए हैं और बाद में यह देखा कि वह सारे सिफैलिक प्लैक्सेस की branches जो होती है वो इनमें distributed होती है कहने का मतलब कि इनमें कई तरह की nerves होती हैं अगर हम nerves और capillaries यानि की vessels और नर्व का detail structure या detail study करना हो तो उसे हम अलग से कर सकते हैं यहां पर इसका बहुत जादा important नहीं है इसके बाद मैं बात करती हूं small intestine के बारे में अगर small intestine की बात की जाए तो small intestine एक site है जहां पर chemical और mechanical digestion होता है इसमें बहुत सारे छोटे छोटे प्रोजेक्शन पाय जाते हैं जिसको विलाई कहा जाता है और यह विलाई जो होते हैं वो food को absorb करने में सहायता प्रदान करते हैं बहुत सारे food का absorption जो होता है जियोजिनम और जेजुनम और इलियम में होता हैं और small intestine का main function यह है कि वो protein का digestion करके उसको peptides में और amino acid में convert कर देती हैं जबकि यह peptides जो होते हैं वो बाद में टूटके amino acids में convert हो जाते हैं और इसके अलावा lipids को यह तोड़के fatty acid और glycerol में बदल देती हैं और carbohydrate को तोड़के simple sugars में convert कर देती हैं इसमाल intestine के 3 parts होते हैं जो मैंने पहले ही आपको mention कर दिया हैं इसमें पहला part duodenum होता है जो कि स्टमक से चिपका होता है उसके बाद jejunum होता है उसके बाद ileum होता है अगर duodenum की बात की जाये तो duodenum एक holo structure है जो कि स्टमक के साथ जुड़ा होता है ये इसका सबसे पहला और छोटा part है अगर जो duodenum की बात करें तो ये intestine का सबसे पहला और सबसे छोटा part होता है जो कि duodenal bulb से शुरू होता है और ये treats के ligament पर खतम हो जाता है duodenum जो होते हैं वो retro peritonial nature में होते हैं डियोडिनम ऐसी जगह है जहां पर bile और pancreatic juice intestine में आते हैं यानि कि liver से जो भी bile ducts होते हैं वो duodenum में ही खुलते हैं और pancreas से जो भी pancreatic duct हैं वो भी duodenum में ही खुलते हैं आने के pancreatic juice भी duodenum में आती है और liver का जो bile होता है बाइल भी duodenum में ही आता है अब मैं बात करती हूं जेजुनम के बारे में जेजुनम एक small bowl like structure है जो कि duodenum के distaline और ileum के proximal part के बीच में लटका होता है या proximal part में present होता है जेजुनम की inner surface जो होती है वो mucos membrane की बनी होती है जिसमें बहुत सारे projection देखे गए हैं जिनको विलाई कहा जाता है और ये विलाई जो होते हैं वो surface area को बढ़ाने का काम करते हैं जो किसी भी nutrients के absorption के लिए बहुत जादा helpful है ये ileum से थोड़ा सा अलग होता है क्योंकि इसमें बहुत कम goblet cells पाय जाते हैं और इनमें pierce patches की कमी देखी गई है अब हम ileum की बात करते हैं तो ileum का main function ये है कि ये vitamin B12 को absorb करने का काम करता है साथी साथ ये bile cells को भी absorb करने का काम करता है इसकी जो wall होती है उनमें बहुत सारे folds होते हैं जिसमें finger like projection बने होते हैं जिसको विलाई कहा जाता है विलाई जो होते हैं वो बात में बहुत सारे micro विलाई का formation करते हैं तो ileum की जो cells पाए जाती है उसमें protease और carbohydrate जैसे enzymes प्रजेंट होते हैं जो कि protein और carbohydrate के final digestion में helpful होते हैं वो enzymes जो की epithelial cells के cytoplasm में present होते हैं वो किसी भी carbohydrate को किसी भी protein को पूरी तरह से digest करने का काम करती हैं विलाई में बहुत सारी capillaries देखी गई हैं जो amino acids को और glucose को ले लेते हैं यानि कि विलाई जब भी कोई food digest हो जाता है तो वो जाके विलाई में मिल जाता है विलाई की capillaries में blood होती है और वो blood में जाके मिल जाता है अब मैं बात करती हूं large intestine के बारे में large intestine जो की ileum से एनस तक फैला हुआ है जो की 5 feet लंबा होता है और ये पूरी की पूरी intestinal canal का एक बटा पांचवा part बनाता है ये आगे की तरह पहले प्रारंब में सिकम होता है इसके starting में सिकम पा जाता है बाद में ये rectum में जाके पतला होके rectum का formation करता है ये चुकि small intestine से अलग होते हैं इन में कई parts देखे गए जैसे सबसे उपर की तरफ इसमें सिकम पा जाता है उसके बाद colon उसके बाद rectum और बाद में anal canal पाए जाते हैं तो large intestine का main function ये है कि ये किसी भी food को जब पूर रूप से जो कोई भी completely digested food जब large intestine में जाती है तो वहाँ पर कुछ मिंदस का absorption होता है और water का reabsorption होता है अब मैं बात करती हूँ एनस के बारे में एनस जो होते हैं वो बुटक्स के बीच में present होते हैं और इसमें sphincture पाए जाते हैं दो तरह के हैं इसमें पहला sphincture जो कि smooth muscles का बना होता है जो कि in volume entry होता है यानि कि वो अपने से काम करता है अनैच्छिक होता है और दूसरा एक steated muscles का बना sphincture होता है जो कि volume entry होता है जब भी किसी animal में या फिर human being में एनस जो होते हैं जब भी बहुत जादा pressure बनता है इस sphincture पर तो जो भी faces होते हैं वो बाहर की तरफ निकलने लगते हैं तो कहने का मतलब यह है कि एनस का जो main role है वो यह है कि जब rectum पूरी तरह से कि अच्यां जयेगा तो इसमें इंट्रा रेक्टल प्रे बढ़ं जाएगी और जो इंट्रा सब्रैक्टल प्रेसेर बढ़ें लागश करेगा ऍलकल करेंग कि वह के नमें चला जाए को परेक्टम जो होते हैं वह में बहुत सारे परिस्टाल्टिक विफ परेप शोरते हैं जो कि faces को धक्का देते हैं rectum से बाहर निकलने के लिए और faces जो होते हैं वो एनस के रास्ते बाहर निकल जाते हैं तो यह है आपके digestive system का overall process इसके अलावा pancreas है जो कि एक तरह की digestive organ की तरह काम करती है जिसको accessory organ कहा जाता है इसके लावा liver है और साथी साथ इसमें absorption कैसे होता है तो मैं absorption के बारे में और pancreas liver के बारे में अगले वीडियो में बताऊंगी I hope आज मैंने जितना आपको बताया वो आपको समझ में आया होगा और अगर नहीं आया तो भी आप comment कर कर दो आपको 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 आपको